हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Chopra Vlogs और मैं हूं Harsahay chopra। दोस्तों, इस चैनल पर मैं neet के self study toppers का interview डालता रहता हूं, जिसे neet student को एक लाइन मिल जाती है कि उन्हें कैसे स्टडी करना है। मेन बात तो यह है कि इन वीडियो से आपको एक नई एनर्जी मिलती है जिससे आप नर्वस नहीं होंगे। neet, एम्स, जिपमर, आईसीआर के वीडियोज़ मेरे main channel Chopra education channel पर पड़े हैं, आप Chopra Education चैनल सर्च करके देख सकते हैं। दोस्तों, अभी neet एग्जाम के कुछ ही दिन शेष बचे हैं और इन बचे हुए दिनों में हर एक student को यही लगता है कि क्या होगा, पेपर कैसा आएगा, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी या नहीं मिलेगी, मेरे दोस्त क्या कहेंगे, ये समाज क्या कहेगा। तो इस प्रकार के बात दिमाग में student के आती रहती है। लेकिन जो student दृढ़ निश्चय से मेहनत और लगन से मेहनत करता है वह ये सफलता के पार निकल जाता है। आज हम ऐसे ही student के बारे में चर्चा करेंगे जिसने मेहनत और लगन से सफलता हासिल की, जो एक average student था। समाज के तंज कसने पर भी इन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया और सफलता के बाद वही समाज उसे वाह वाह करने लगा। तो दोस्तों, आपने समाज की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, क्योंकि समाज तो बुरे वक्त में आपका मजाक उड़ाएगा और ताना मारेगा, लेकिन वही समाज आपको जब सफलता मिल जाएगी तो आपकी प्रशंसा करेगा और साथ ही साथ यह भी बोलेगा कि मैं तो पहले से ही बोल रहा था कि आप ज़रूर सफल होंगे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे वही पुरानी रिक्वेस्ट, आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन प्रेस करें, क्योंकि इस प्रकार की वीडियोज़ हम लाते रहते हैं। बेल आइकॉन प्रेस करने से जो भी वीडियो डालेंगे आप तक नोटिफिकेशन मिलेगा। तो दोस्तों, आज हम ऐसे ही एक student की चर्चा करेंगे। ये student है कमल पोदार, जो मेडिकल कॉलेज और अस्पताल कलकत्ता में इंटर्नशिप कर रहे हैं। तो इनकी सक्सेस स्टोरी हम सुनते हैं। इन्होंने लिखा है, मेरी सक्सेस स्टोरी बहुत अलग है, असफलता से सफलता तक। इन्होंने पहले क्लास टेंथ की अपना अनुभव शेयर किया है। तो क्लास टेंथ में इनके बहुत कम मार्क्स थे, बहुत बैड रिजल्ट रहा है इनका। तो इनके सेवेंटी परसेंट मार्क्स ही थे क्लास टेंथ में। ये परिणाम को देख के सारी रात रोते रहे, लेकिन इनके माता-पिता बहुत खुश थे, क्योंकि उनको ये था कि मेरा बेटा पास हो गया है, क्योंकि उनको यह लग रहा था कि पास होना मुश्किल है। तो इन्होंने ये सब बदलकर डॉक्टर बनने का फैसला किया। तो क्लास टेंथ का रिजल्ट इनका अच्छा नहीं रहा। उनके बाद में क्लास इलेवेंथ में इनके क्लास टेंथ के मार्क्स अच्छे नहीं होने के कारण इनको साइंस में बड़ी मुश्किल से एडमिशन मिला। प्रिंसिपल ने इनको आर्ट्स लेने का सुझाव दिया, लेकिन इन्होंने मना कर दिया। दिल्ली पब्लिक स्कूल सिलीगुड़ी में इन्होंने साइंस में एडमिशन लिया और बहुत ही कठिन परिश्रम किया। लेकिन इन्होंने इलेवेंथ में 60 परसेंट मार्क्स ही हासिल किए, स्टडी काफ़ी किया। तो इनको फिर भी खुशी थी कि टीचर्स ने इनको सक्सेस माना है। इन्होंने अपने दोस्त बनाए हैं, ज़बरदस्त दोस्त बनाए जो इनके अभी साथ में एमबीबीएस छात्र हैं, वो चर्चा करते रहते हैं इसके बारे में। इसके बाद में क्लास 12 की इनकी ये स्टोरी है कि इन्होंने जो स्कूल में एग्ज़ाम होते थे, इन्होंने 50 से 60 परसेंट के बीच में ही मार्क्स हासिल किए हैं, लेकिन बोर्ड में इन्होंने 95 मार्क्स हासिल किए। इसी के कारण इनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। 2012 में इन ये AIPMT का एग्ज़ाम नहीं दे पाए। उस समय WBJEE होता था या WBPMT होता था, तो उसमें इन्होंने इनको रैंक नहीं मिली, अच्छी कॉलेज इनको नहीं मिली, तो इनका परिणाम अच्छा नहीं रहा। इन्होंने सोचा कि मेरी लाइफ ख़त्म हो चुकी है। ये अपने आप को औसत student मानने लगे थे कॉलेज का। इन्होंने 2012 में कोमेड के एग्ज़ाम जो अभी कर्नाटका बेंगलोर में होता था उस समय, तो वो एग्ज़ाम दिया तो इन्हें बीडीएस की सीट मिली उसमें। तो परिवार ने बीडीएस की सीट लेने के लिए मजबूर किया, इन्होंने सीट ले ली। लेकिन जब वो अपने फादर के साथ कॉलेज देखने के लिए गए तो इनको पसंद नहीं आया। उनको आश्चर्य हुआ कि कॉलेज अस्पताल में कोई वार्ड ही जुड़ा हुआ नहीं है, तो इन्होंने सीट छोड़ दी। इसके बाद में इन्होंने ड्रॉप करने का फैसला लिया। हर किसी ने घोषणा की कि मैंने ये फैसला करके अपना जीवन बर्बाद कर लिया है। एक आंटी ने मेरी माँ को अपने रिश्तेदार का उदाहरण दिया कि कैसे उसने अपना जीवन बर्बाद किया और मेरी माँ से कहा कि मुझे ड्रॉप न करने दें, लेकिन मैंने नहीं सुना और इन्होंने ड्रॉप किया। इस वर्ष में किसी कोचिंग में शामिल नहीं हुआ, सेल्फ स्टडी किया उन्होंने उसी साल में। मैंने बाद में आकाश टेस्ट सीरीज में ज्वाइन किया और उसमें बायोलॉजी और फिजिक्स में अच्छा अध्ययन किया उन्होंने। एनसीईआरटी बायोलॉजी के पैराग्राफ पढ़ने वह उन्होंने काफ़ी प्रैक्टिस किया इसमें। एनसीईआरटी की बुक से ही इन्होंने पढ़ाई किया। एनसीईआरटी की किताबों में लिखे एक एक शब्द को सीखने की कोशिश की। मैं प्रदीप कैस्तपाल सर का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने फिजिक्स के यूट्यूब चैनल ने मुझे फिजिक्स सीखने में मदद की। आकाश टेस्ट में भी इन्होंने अच्छा स्कोर हासिल किया था, 300 के आसपास इनकी रैंक आती थी उस समय पर। अधिकांश शिक्षकों का भरोसा था कि मुझे सीट मिल ही जाएगी। तो ये इनका ड्रॉप ईयर रहा है। परीक्षा के दिन बहुत अच्छा गया, केमिस्ट्री इजी थी तो इनको बहुत ही अच्छा लगा एग्ज़ाम को, एग्ज़ाम के दिन। और इनको लास्ट में मेडिकल कॉलेज कोलकाता में एडमिशन मिल गया, जो एशिया का सबसे पुराना कॉलेज है। और ये वेस्ट बंगाल का नंबर वन कॉलेज है। अभी इनका कहना है कि वे सभी रिश्तेदार जो मेरे बारे में बुरा बोल रहे थे उनका मुंह बंद हो गया था। एक बात यह है कि ज़्यादातर बच्चे अगर डॉक्टर बनना चाहते हैं तो उनको यही करना है कि अपने आप पर विश्वास रखना है। तो दोस्तों, ये कहानी है कमल पोदार की, जो अभी इंटर्नशिप कर रहे हैं मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल कलकत्ता से।
तो दोस्तों, इस कमल पोदार की बातों से हमें यह सीखने को मिलता है कि प्रीवियस ईयर की परसेंटेज कोई मैटर नहीं करती है। अगर आप लगन से मेहनत करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। जब इस प्रकार से average student एक वेस्ट बंगाल की नंबर वन गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकता है तो आपके दिमाग में इस प्रकार के सवाल ही नहीं आने चाहिए कि मेरे को सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी। मेहनत में भरोसा रखो, आपके साथ अच्छा ही होगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा, टेंशन फ्री रहकर पढ़ाई करो, आपका सिलेक्शन श्योर होगा। मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूं और जाते जाते लास्ट में आपसे वही पुरानी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार के motivational video self study toppers के interview में लेके आता रहता हूं इस चैनल पर। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। नमस्कार।